स्वागत है फिर से आज के इस वीडियो में। आओ अपना घर व मंदिर सजाएं, प्रभु श्री राम के आगमन पर दीपावली मनाएं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय अयोध्या में भव्य मंदिर में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह 22 जनवरी 2024 को होने वाली है, जिसका पोस्टर बैनर लोग तैयार कर रहे हैं, हार्दिक शुभकामनाएं दे रहे हैं। तो चलिए हम आज सीखते हैं कि श्री रामलला के इस समारोह का पोस्टर बैनर की डिज़ाइन हम कोरलड्रा में कैसे तैयार कर पाएंगे। साथ ही हम इसका CDR file भी आपके लिए अवेलेबल कराएंगे, जिसे आप डाउनलोड करके खुद के लिए और अपने क्लाइंट के लिए विशेष कार्ड की डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो आइए आपका और ज़्यादा न समय लेते हुए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने कुछ कंटेंट जो डिज़ाइन में ज़रूरत पड़ेगी उसे इंटरनेट से डाउनलोड करके रख लिया है, जैसे ये फ्लावर का बॉर्डर और दीपावली के दिए, ये ram mandir का फोटोग्राफ और ये बैकग्राउंड, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे कलेक्ट करके रख लिया है और जो कंटेंट हमें इसे में यूज करना है उसे टाइप करके भी रख लिया है। सिर्फ हमें यहाँ पे अब इसका एक प्यारा सा डिज़ाइन तैयार करना है। सबसे पहले हम यहाँ पे जाते हैं रेक्टेंगल टूल और उस पर जाके डबल क्लिक करेंगे तो हमारे आर्ट बोर्ड पर एक सेम साइज का बॉर्डर यहाँ पे तैयार हो जाएगा। और इस बॉर्डर में सबसे पहले हम वो बैकग्राउंड यूज करेंगे जो हम इस पूरे डिज़ाइन में देना चाहते हैं। तो इस बैकग्राउंड को हम थोड़ा सा साइज बड़ा करके और इसे पावर क्लिप कर देंगे कुछ इस तरह। यहाँ पर बैकग्राउंड हमने यहाँ पे तैयार कर लिया और उसके बाद हम ये जो ऊपर फ्लावर का बॉर्डर है उसे सबसे टॉप पे लगाएंगे। इसे टॉप पे रखकर इसे भी हम पावर क्लिप कर लेंगे। और उसके बाद हम प्रभु श्री राम का ये मंदिर और इमेज की फ़ोटो यहाँ पर इस साइड में रख देंगे कुछ इस तरह। और ये जो स्लोगन है उसको उठाकर हम यहाँ पर टॉप पे रख देंगे और उसके जस्ट नीचे हम ये दीपावली के दिए उसके सेंटर में सजा देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं।
और ये जो कंटेंट पूरा है विशेष का, उसको हम यहाँ से लेकर कुछ इस तरह यहाँ पे अरेंज कर देंगे और इस इमेज को भी हम यहाँ पे पावर क्लिक कर लेंगे। और सबसे नीचे हम एक और रेक्टेंगल लेंगे और वहाँ पे ब्राउन कलर का बॉर्डर दे देंगे और उसे भी हम यहाँ पे पावर क्लिप कर लेते हैं। और जिसके द्वारा ये विशेष कार्ड आपको देना है उसका कंटेंट हम यहाँ पे साइड में रख देंगे। इसका टेक्स्ट का कलर हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं वाइट। इन दोनों का मार्जिन हम सेम कर देते हैं टॉप से। और जो यहाँ पे स्पेस है यहाँ पर हम अपनी फ़ोटो लगा देंगे। इसको थोड़ा सा छोटा करके हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। और इस पूरे डिज़ाइन को हम एक थोड़ा सा मोटा सा बॉर्डर दे देते हैं। और आप, आप देख सकते हैं कि आपकी ये डिज़ाइन पूरी तरह से बनके तैयार हो गई है। इसे हम जूम करके आपको दिखा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि आपकी ये डिज़ाइन, विशेष कार्ड की डिज़ाइन पूरी तरह से यहाँ पे तैयार हो गई है। इस फाइल को आप हमारे डिस्क्रिप्शन पार्ट में दिए हुए लिंक के द्वारा डाउनलोड कर सकते हैं और ख़ुद का या अपने क्लाइंट का विशेष कार्ड तैयार कर सकते हैं। तो एक नए वीडियो के साथ हम फिर मिलते हैं। Thanks for watching this video.